स्टुडेंट्स आज चा लेक्चर में आज आज आपन सम बैसिक प्रिंसिपल्स अफ और गैनिक केमिस्ट्री हाज आज आप्टर शी रिलेटेड पुडचा पोइंट बंगना रहे रेजोन अन्स ट्रॉक्चर्स बगा मुलानों आपन लास लेक्चर ला इफेक्ट स्टार्ट के लेलेत ओके रियक्चन मदे सब्स्ट्रेट आणि रियेजन्ट हे दोन पार्ट असता आँ रियेजन्ट शी रिलेटेड तुम्चा इलेक्ट्रोफायल ने उकलेओ फायल हे आपन बगितले उता आणि त्याचर ज़स्टा सब्स्टिटूशन हासेल के वा त्याच्या टें पन टेली के लेले तर बगल आज पुडचा पार्ट जो आए रेजोन्स ड्रक्चर हाँ पार्ट अपलेला बग्गाईचे मुग्ला आज री रेजोन्स जो मत gapलेला खुप सार हेग्जांपल सांगता नाई धेल जह चै जता हासता की यां फिनोमिनोन मदे काई केला जाता की जो तुमसा दिलेला कंपाउंड असतो तैच्चे दोन की वा दोन पेक्षा जासत इलेक्टरोनिक स्टक्चर आपलेला ड्रॉ करता येता आणी परटिक्लरली तैपला कुटला ही स्टक्चर जर घेटला किवा तेसा करना रहा है पुड़ जाओं तेचे एक्जांपल आहे तेस अग्रे स्ट्रक्चर काय करतास तत की ओल प्रोपर्टी जा है त्या कंपाउंचे एक्स्प्लेन करतास तत अंजे समझा एक हाद्या स्ट्रक्चर चेक तीन स्ट्रक्चर ड्रोव होतास तील की वह काहीची चार होती तोर दोनी ही structure एका में काला इकवल असतत और दोनी ही ज़ाचा same property explain करायला capable असतत आसना एक कुटला तरी एक structure वेगला प्रोपर्टी दाखोत और दुशरा structure वेगला प्रोपर्टी दाखोत और जहीजी similarity आसते त्या structures मदली तला मटला जात resonance दोनी ज़ा property similar रहतात और त्याच बगाया चाहे तर बगा सग्राशी यह दुशा सग्या फैमिलियर कंपाउंड जर आपन बगिटला तर बेंजीन आपन बेंजीन ची रिलेटेड फैमिलियर आहोत बेंजीन चा फार्मुला सग्या ना महिते बगा C6H6 हात चा फार्मुला है हाँ cyclic टाइप चा कंपाउंड ह अगि हा cyclic compound मदे आप लेला महिते की तर चा मदे alternately single आणी double bonded character असत तर बेंजीन ची रिलेटेड आल्टर्नेटली है single आणी double bond जे कारेक्टर आहे सहा कारबन मदे तुमचा तर त्याची bond length प्रत्ते का ची रिलेटेड आपन तर बेंजीन ची रिलेटेड अल्टर्नेटली है जो पूर्ण स्ट्रक्चर है तुमसा तर हे जर कंसेडर केला तर प्रत्ते क्स्ट्रक्चर शी रिलेटेड आप्जर्वेशन मदे तुम्हाला काय दिशते की सगया ची bond length ही same अज दिशते पन एक्सपेक्टेशन जर कंसेडर केला तर वेग वेग या bond length इता असते लिया बग तुम्हाल एक्जाक्ली ओट दो मीन बाई कॉंजोगेशन कॉंजोगेटेड सिस्टीम मंजे काय बगा जिता आल्टर्नेशन रहता मंजे सिंगल नंतर डबल बॉंड देन आगें सिंगल देन डबल ही जे गाई आसता ते में मेंटेंट है वाव लागत लेवी स्ट्रक्चर ँच्क आल्टर्नेटली मल्टीपल बॉंड्न अल्टर्नेट सायला पहें लो हो यह सिस्टीम ला गोंजोगेटेड या थेरी चे consider के लिए point अपन तर ते चा मतला पहिला point का ये सांग तो बगा pi electron जास्ता in conjugated system of pi bonds are not localized to a particular pi bonds ये पहिला जाच a character ही ना रहे resonance effects जार consider के ला तर short मध या आपन तला define कसो करूशक तो what is resonance? it is nothing but the delocalization of pi electron pi electron आता निमके तुमचे कुट आस्ता तर जिता तुमचे double bonded character है अता अपलेला महीते double bond मदे तुमचे एक bond हा pi bond असतो नहीं दुसरा bond हा sigma bond असतो resonance effect मदे होता काई की pi electron चे delocalization होता सहा कारबन जा है ता पलेकड सहा कारबन जार consider के ले स्ट्रक्चर जार ड्रॉ के ले बेंजिन डिंग चा तर या फॉर्म मदे तुमचे तुमचे इता आलेला बगहला में स्ट्रक्चर मदे जर आपन बगिटला तर मी काय सांगिटला की आल्टर्नेटली तुमचे काय सना रहत सिंगल अनी double bond है या फॉर्म मदे structure अपलेला बगहला में आता बगिटला तर ये ता तीन double bond है तानी तीन single bonded है तर इता होता काय कि फक्त पाई लेक्ट्रण तुमचे डी लोकलाज़ असा आरत फ्री टु मुँ ती मुँ हो शकता त्या स्ट्रक्चर मदे मग फक्त पाई लेक्ट्रण चा लोकलाज़ीशन होता कारबन जासता त्या आपली पुजिशन सोड़त ने तमझे जे तुम नंस की वहाँ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपले ड्रॉ करता यता अधा अधा त्या फैक्टस अगया कंसेडर करून जे हो जवाँ आपन रेजोनेटिंग चा ड्रॉ करतो तर आता तुम जो टेक्स्ट्बुक मदे इथा दोन च्रॉक्च्चर त्या रिप्रेजेंट के पहिली बेंजिन ची रिंग है तुमची अड़े पाई लेक्ट्रोन ची शिफ्टिंग दाख हो लेले तो समझा ही वन सिक्स पुजिशन जी आहे तो पाई बॉंड अपलेला काय करता है तो कि वाथ इतले पाई लेक्ट्रोन आपन रोटेट करू शोकतो रोटेशन ची डाइरे ओनार इतले डबल बॉंड चा फॉर्मेशन होईल तुमचा और निगेटिव चार्ज यहा पुजिशन लेए नार जी पूर्चा स्ट्रक्चर मद एक्जाकली जेवा इतले डबल बॉंड फॉर्म होनार तेवादीता कॉनजोगेशन तुमचे में इतले रहात नैं ते मेंट तो बोंड पुड़ शिफ्ट चाले नंतर परत इथा डबल बोंडड़ कारेक्टर सेम यह था डबल बोंड़ चारेक्टर तयार जाले तर परत सलक तुमचे डबल बोंड़ जाले अगें वी हाँ तो मेंटेन कांजूकेशन यह पुर्ची पेर में इकड़ शिफ्ट केली जाते ती शिफ्ट केलना तर में यहां पुजिशन ला तुम्सा डबल बंड तयार झालेला बगाला में तो दिस नतिं बट दे डिलोकलाईजेशन अफ पाई लेक्ट्रोन अपलेला एकाच मोलेक्यल जी कि वहा एकाच मपाँचे मोर दान टू स्टक्चर अधिता दोन कि वहाँ दोन पेख्षा जासता स्टक्चर अधिता तर टेक्स्बुक मादे तुम्सा जर कंसेडर केला तर ओनली अजोनेक हैचा मदे कचेप्ट असती की हाजो तुमसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चरा मुट जाँ आज जो गया चैनोनीकल स्ट्रक्चरा लाइट डाक्षो तधना दोनी स्ट्रक्चर चा मदे तुम उस्टाववल हेड़ेड्ए एरो पाई जी यह dapat me मदे तुमझा थोड़ी शी प्रिंटिंग में स्टेक आए इता हाँ एरो जो आहे तो डबल हेड़ेड़ आरो असतो लक्षा ठेवाए यहाँ डबल हेड़ेड़ आर्थक आहे कि दोनी स्ट्रक्चर चा यहाँ प्रॉपर्टी असना रहत्या सेम आहेत मी मगाशी पन सांगीत रिजोनंस मंझे का आहाँ था कि एकाज कंपाउंड्चे दोन के वा दोन पेक्षा जासतो इलेक्रोनिक स्ट्रक्चर आपन ड्रॉप करतू आनि त्या स्ट्रक्चर कड़ एकवल कैपैबल असतते ओल प्रॉपर्टी डिस्क्राइब कराईला दिल्लेले लिया प्रॉप्रटी बेगए आपो जाए अस्त दौन नीचां की वार तो न से लिले तर शार चार पाफ स्ट्रक्चर ड्रॉघ्जया बिद्र रो जेता आप ड्रो फोट ड्रॉघ पंप में शेने थीर में चरियो द्रॉघ घर आफिता की दुसरी इताईल दुसरी इताईल अकॉर्डिंग टुदी रेजोननस इफेक्ट आपन कशाचा शिफ्टिंग करना रहे मनुन सांग इतला मी पाईलेक्ट्राण चा तुम्छे पाईलेक्ट्राण इथ डबल बॉंडेड कारेक्टर है समझा मी इतली पेर शिफ्ट केली तर एक अर्थो मेटा पैरा है आपन बघित लेला है आगोदर पन मुहाचा फुडचा स्ट्रक्चर एक्जाक्ली कसा येनार बंगा तुम्छा एक्जाक्ली आर्थो पुजिशन ला का येनार निगेटिव चार्ज हीनार तुम्चा इतला डबल बॉंड गेला मुन पुडचे जे डबल बॉंड डड करक्टर ते असर है नेक्स्ट्ट महचे का ये कराई जहे के हाँ निगेटिव चार्ज वक्त आप लेला शिफ्ट कराई जहे हाँ पुड चार्ज इतला फुडचा इतला शिफ्ट जाले नंतर एक्जाक्ली पुडची तुम्छी पाल एक्ट्रॉन ची प पुजिशन है त्या फक्त आपन मुग कराल लगलुए नेक्स टेप मदे काय हो इल सांगा हा निगेटिव चार्ज यहा पुजिशन लएनार हाई ताले नंतर कॉंजुगेशन मेंटेंट है वाईला ही इलेक्ट्राण ची पेर फुड़ शिप्ट वेल एक्जाक्ली शेवर्टस जी स्ट्रक्चर है तुमाला तर त्या फॉर्म मदे जर आपन कंसेडर केलो तर शेवर्टी हाँ चार्ज इता शिप्ट होनार अगें डबल बॉंड इता एक अगेंट्रोनिक स्ट्रक्चर आपने चे ड्रॉ करना तेवा त्याच्चो रोटेशन आपन कस बगीत लगी यहां साइडना रोटेशन तुमाला आलेला बगाला मेर्ट जे एकांस बेंजीन यहां कंपाउंड च्यापन टोटल चार ते पांच स्ट्रक्चर ड्रॉ केले और चार रही स्ट्रक्चर चा किवा जे कहीं चार पाच स्ट्रक्चर है तील त्या सग्यां चा प्रॉपर्टी का आसना रहें सेम प्रॉपर्टी दाख्वाला ते कैप बलस्तात यहां तलो कुटल ही एकाद स्ट्रक्चर ग्या है यहां चा प्रॉपर्टी यहां बाकी चा रहल प्रॉपर्टी का शासना रहें, सेम अच रहना रहें। जे हाजो काई फिनॉमिनों नहीं, एकाच्स कंपाउंड छे वेगवेगे इलेक्ट्रोनिक स्ट्रक्चर ड्रॉ कराये चे, बाइदी डी लोकुलाजेशन अप पाई एलेक्ट्रोन, त्याला मटला जात रेजोनेंस, कि वाद जाला, ऍसक्याननन श्रॉपर्ट्रोनिक्ट्रोन, लोकुला मटला जात रेज्वननन घ्यार्ट्री काला, त्यायूर्ध स्ट्रक्चर्ट्रिक था, खे अङलें रेजोनेंस, kinशासे था Donald Lagos Sugar, बवी लोकुलाजेशन राहें, उन Toby Lope, तो मेलत वेघ the case of the sub-s यह सग्यान स्रक्चर भी त्या इक स्टक्चर यह सग्यान स्टक्चर निजा अपन रोक है इन यह स्टेबल वल दा रागिट लो और विज्अ के तुम्हें में अल्टरणेटली प्लिशेंगल डबल बॉंड लुटेट होतास तत सर्कल समीनिंग अए जे अल्टरनेटली तुम चे डबल सिंगल डबल सिंगल डबल सिंगल आशा फर्म अदे जे बॉंड तरहे डबल बॉंड जाहे दे यह अबिलिटी तो रोटेट कि वहे पाई लेक्ट्रॉंस दी लोकलाजेशन आगे ते दाख्वाए इत परेंसा पाट सा गयाना कडाला है आशा आप एक्षा देन तुम्चे टेक्स्बुक मदे बगा फुड तुम्हाला तैच्छी रिलेटेड रूल्स वगेरे दिले लेथ की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करताना एक्जाक्ली रूल काई फॉलो कराई चास्ता तर तैच्छा पाई की जर पहिला रूल जर आपन कंसेडर केला तर तैच्छा मदे काया दिले बगा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैन बी रिटन ओनली वेन आल दी आटम्स इन्वाल इन पाई कॉन्जुगेटेड सिस्टीम लाई इन सेम प्लेस आता है याचा शार्ट मदे है सब पहिला सेंटेंच सा आरता है कॉन्जुगेटेड सिस्टीम बंजे गाया तुमाला मी मैं गाज़े सांग इटले के जिता आल्टरनेटली सिंगल डबल वांट सा क्यरेक्टर रस्त देन सेकंड इस वाट आल दे रेजोनेंट स्ट्रक्चर मस्ट है उदी सेम नंबर अफ आन्पेड इलेक्टरन अन्पेड इलेक्टरन जे रहतात्त अके 100 शी रिलेटेड थाड़े तुमचे श्टक्चर है थिल त्यवस्टाइ रिलेक्टरन तुम गाया तुम सेकंड अन्पेड इलेक्टरन चा नंबर असाल ला तोनी फा 있나लीं जी आपन हाईब्रिड स्टक्चर द्रॉब करतो शग्या चा मिलों एट ऐसे हाइर किवा हाइर स्टैबिलिटी मोर स्टेबल स्टक्चर अस्तते है या सरके रूल आ त्याचे शी रिलेटेड आप लेला सांता ये तिल regarding to the resonating structure ओके या resonating structure शे related तुम्हाला एक example दिले बगा टेक्स्बूक में तो solid example है दे resonance structure of HCOO- या species चाप लेला resonating structure ड्रॉक कराए जाए ताही तुम्हाला है COO- मैंजे है चामादे कार्बोनील ग्रूप है तुम्हाला कार्बोनील ग्रूप है तुम्हाला कार्बोनील ग्रूप है हाँ पूड़ा तेल एक oxygen link है ता oxygen शे रेले तेचे टोटल 8 electron रहता 8 electrons र कंसेडर के ले तर बगा ती तो 8 पैकी तैना एक पेर इता बॉन्डिंग ला यूज के ले तो टोटल तेचा वर्ती इता सहाँ electron आस लेले अपलेला बगाला में तत नेक्स्ट है चा मदे हाट जो डबल बॉंड़ेड ऑक्सिजन है यह चा शे रेलेटेड दोन पेर तैने इता बाप पर लेता तेचा वर्ती जुन दोन लोन पेर दिसता है ता अपलेला यह चा मदे अनपेड एलेक्ट्रों जाहे तैस डी लोकलाजेशन आप पंतर क्यारी आउट केला तो तो माला आयरो चा फॉर्म मदे इता आखोलेला तो यह उक्सिजन वर्ती जी लोन पेर है कि वह जे एलेक्ट्रों है ते यहा पुजिशन ला शिफ्ट होता ता नेक्स्ट होना तुमची पेर पुर्चा स्ट्रक्चर मदे तो चेंज आप लेला बगहला मेल चेंज मदे काई दिस्ते वगाई पेर इकटची शिफ्ट जाले मोले एक्जाक्ली है पोजिशन ला डबल बॉंड तैयार जाला और कार्बन और ऑक्सिजन मदे आसनार ही पेर इकड़ शि स्ट्रक्चर ड्राउ करा आशा टाइप चे क्वश्चन आसता सेम त्याच पद दती न पोड़ा तुमाला आजुन दो एक्जांपल दिले ले आहे नायट्रो मिथेन से एक्जांपल दिले तैचा मदला हा एन ओटू ग्रूब जो आहे तैचा मदे सुधा रेजोनेटिंग स अक्षिजन चा मदे आपलेला डबल बांड़ करेक्टर जाहे तैचा मदे आलेला बगहरा मेल यू गैन सी दिस या पद दती न है रेजोनेटिंग स्ट्चर ड्राउ के ले जाता आथा या रेजोनेटिंग स्ट्चरला च कंसेडर करून आपलेला पुड़ा बगाएचा एक पर्टिकुलर्ली रेजोननस इफेक्ट लास मेजुमेरिक इफेक्ट अस सुद्धा मटला जाता हा तेचा दुसरा पाट पन तुम्ही लग्षाट्यवा रेजोननस इफेक्ट शे रिलेटेड डेफिनेशन काय दिले बहगा तुम्हाला पाटेड लाकी दोन पोल सेपरेट होता है ौके तईला पोलारेटी मतला जा तान ही पोलारेटी तिता कशा मुल़् प्रोडिuppous होते तर in short it is nothing but the delocalization of pi electron रेजोननस इफेक्ट केवा मेजोमेरिक इफेक्ट आसा पन बनुशक्तु आता हाजो इफेक्ट है ना तो पूर्ण तुमचा कॉंजुगेटर चेन मदे ट्रांस्मिट के लजातु आता ह्याचे दोंट टाइप आएं ज़सा आपन इंड़क्टीव इफेक्ट चे टाइप बगित ले भांगा पॉजिटिव इंड़क्टीव इफेक्ट आनी नीकेट्व इफेक्ट आता हाज पर ददना रेजोनस इफेक्ट मदे तसे शेम दोन टाइप पड़ात, positive resonance aannzy negative resonance कि वा positive mesomeric effect और negative mesomeric effect त्याला denote कराला है sin नायद बग़ा, पलस R और पलस M, त達 पतती Congratulations minus R और minus M आस अ सुधा मदला जात अथा, याला responsible को नस्था तर, तुम चात्या conjugated system मदे, ये group attached के ले ले आ है, त्याच्या type वरती सेम जसे इंडक्टिव में दे बगिटला तससा पन मैंजे तो ग्रूप इलेक्ट्रान देना रहा है का इलेक्ट्रान तितना काड़ून गेना रहा है याचा वर्ती है तुम्चा रेजोनन्स डिपेंड रहा था पॉजेटिव आहे कामक निगेटिव है तरबगा ही तो तुम्हाला परश्ट दी लेले Positive Resonance Effect हा कदी अस्तोतर समझा तीता जर तुम्चा Electron Donating Group असेल इता दी लेले Electron Donating और Electron Releasing जर तीता ग्रूप असेल आशी सिस्टीम कि वा आशा ग्रूप तीता असेल जो स्वताचे Electron जर त्या सिस्टीम मदे Conjugated सिस्टीम मदे Transmit करता सेल कि वा देता सेल ताला Positive Resonance असा मतला जरते ओके इडिस गिवन इफ दा सब्स्टिटुएंट ग्रूप हाज Lone Pair of Electrons तो डोनेट दी Attached Pi Bond और Conjugated सिस्टीम Of Pi Bonds The effect is called as Plus R मैंजे आर्थकड़ाला त्याचे अकड़ा स्वाताची Lone Pair आसते तीजर तो त्या सिस्टीम मदे Conjugated सिस्टीम मदे डोनेट करता सेल तर ते महाचो Effect क्रियेट होना तला मतला जात Positive Type चा Resonance Effect आशे कुटले ग्रूप है त्या पॉजिटिव ग्रूप है O-NHR अमायन टैप चा क्यारेक्टर जा है या ग्रूप ची रिलेटेट है कशा असताथ Lone Pair क्यारी करना रहे है एंटिटी असताथ वा है लोजन ची रिलेटेट जर बगिटला तर त्याचा वर ती सुदल लोन पे रहेताथ आशे ग्रूप जर ती तप रेजेंट असतील तर तैचा मदे पॉजिटिव ग्रूप की वा पॉजिटिव रेजोनन्स बगहला मेतो एक्जांपल शे रिलेटेट तुम्हाला अनेलीन चे रेजोनेटिंग स्टक्चर दिलेट अनेलीन मंजे का असता की बेंजिन रिंग ला एनेच टू ग्रूप आटेच केला जतो अपन नोमेनकलेचर जा आहे तैचा मदे अनेलीन चे बगितले अचा अनेलीन जर बगितले तर तुम्हा अनेलीन मदे हाना एक्टरोजन वाती दिलेट बगहा लोन पेर असताथ अचा लोन पेर काई करतो हा अनेलीन यहा कॉंजिगेटेट सिस्टी मदे स्वाता कड़ना देतू अथा तोजे वा देनार ते वा एक्जाक्ली एरो चे डाइरेक्शन बगहाई चे कसा दिले बगहा यहा इक कड़ना दिले नंतर तर एक्जाक्ली फुर्चा स्टक्चे मदे यहा पोजेशन ले तुमचा डबल बॉंड चा फार्मेशन जाले ता इथा डबल बॉंड जाला तर एक्जाक्ली जोड़ून सलक डबल बॉंड एताथ मते आव ओड कराला ही पेर काई के लिए पुड़शिफ्ट के लिए अर्थो पोजेशन ला मैंजे इतले पाई येक्ट्रॉन काई जाले बगा डी लोकलाइज मैंजे पोजेटिव रेजोननस ता सुरू जाला दूँँचा सुरू जाला नंतर काई जाला पुड़ जोनफक तहां निगेटिव चार्ज काया कराइचें? अप्टेला हालवज जाईचे, फुड़ शिफ्ट कराइचें, हा फुड़ शिफ्ट केला पन तर इतली पेर काया होनार? फुड़ शिफ्ट होनार, जै एक जाकली परत या अर्थो नंतर पैरा पुजिशन ला निगेटिव चार्ज एनार, नेक्स्ट वन, हा निगेटिव चार्ज पुड़ शिफ्ट करा, ही पेर फुड़ शिफ्ट होई, जै परत जो चार्ज है तुमचा, तुकुट एनार अर्थो पुजिशन ला, आनि फाइनल स्ट्रक्चर जर कंसेडर केला अपला, तर हा परत फुड़ शिफ्ट करून ही पेर आहे तशी तुमचा नैट्रोजन वरती लोन पेर एती, उके, पहिला स्ट्रक्चर आनि हे शेवर्ट सा जे स्ट्रक्चर है ता, इता ते दीलेले नाई है, फाइनन स्ट्रक्चर एक्जाक्ली अपोजिट साइड न तुमचा या बॉं इतले डीटेल मदे एक्जाक्ली तर जो तुमचा निगेटिव चार्ज आए बगा, तो कुट स्टेबल धालाल बगाला में तो, एक्टर तो आर्थो पुजिशन ला, कि वह एक्टर तो पैरा पुजिशन ला एतु। एक्टिवेट होतात, हे ग्रूब जा आहेत, इतले तुम्हाला टेक्स्बुक मदे एक्जांपल मनून दी लेलेत, ते लक्षा ठेवायचेत, कि तुम्हाला ग्रूब दी लेलेतात, इमां है चावरोन पॉजिटिव आसेल, आर का निगेटिव आर आसेल, हे विचार लाजा अस्तो, मत्याचे असे कुटले ग्रूब है, तर तुम्हा कार्बुक जाहलिक अस्तिड असेल, कि वा अल्डिहायड, देन कार्बोनिल ग्रूब, साइनो, नाइट्रो, इस्त, या फोर्म मदे हे उडे ग्रूब जर तुम्हा सिस्टिम मदे आस्ति, कॉन्जुगेटेट सिस असे प्रूब लाइत, यह स्प्लिट करूंदी ले, यह कसा है, नो टू है, इता काय दिशते बगा, हे नो टू स्प्लिट के लेला दिशते है, अपलाला मझे, एन डबल बॉंड ओ, अनि एक ऑक्सिजन, यहा ऑक्सिजन वर्ति का यह सता फुड़, इता लोन पेर वगेर य जाई तो दा खो लेला नाईत, अधा इधा डबल बॉंड यहा विद्रॉइंग ग्रूप है, विद्रॉइंग मझे कहते हैं, हीजी तुमची कांजुगेटेड सिस्टीम है, ह्या सिस्टीम मझे न हा ग्रूप इलेक्ट्रोन काय करूंगे तो ड्रैक करनार, स्वताप्ड का आप लेला भगायला में ते इस्टैबली जालना तर यहां पोजिशन ला तुम्झा पॉजिटिव चार्जेना ओके माँ फूड़ा जाओना पन फ़क्त हें कॉंजूगेशन मेंटेंट है त्या मुला ही पेर इता शिफ्ट जाली कि शिफ्ट जालना तर इथा डबल बंड चा अपोजिट डायरेक्शन ना लेला बगायला मेल मंझे पहला स्ट्रक्चर में आपन रोटेट करता ना बंड यहां फॉर्म में रोटेट केले आणि जह हुआ पन फाइनल स्ट्रक्चर बगोतेवा बंड चा जे रोटेशन आतुमाला ते एक्जाकली अपोजिट करून लेले जाता समझाई था अल्डी अएड आसेल मंझे जात्याचा नोटेशन जर बगिटला तर हे एक असास नारे सी डबल बॉंड हो एक इकडची पेयर जासेल ती तुमची बेंजिन रिंग लाटाय चासेल आनी इकड़ा हाइड्रोजन आसेल त्या फॉर्मची रिल त्या अग्दी वेवस्तित स्टडी करें चाइड करन हे दो नहीं इंपोर्टन्ट है जाजे MCQC रिलेटेड पार्ट है तो ते वाट आचा मदे हैचावती भरपूर अशे क्वश्चन आस्तात समझने त्या मदे दोनी जे सांगित ले में रेजोनांस एफेक्ट्शी रिले आणि त्या चानु सार हाँ पूर्ण पुएंट फूल कॉंसेंट्रेशान न स्ट्रडी करें चाइड स्टूडन्ट नेक्स्ट लेक्चर लामाग रिमेनिंग जे दोन पुड़ जे एफेक्ट्ट है ते आपन घेना रहें